किपलो एव्रीवन कैसे हैं। आप सब ध Gaming ने खुत होंगई । तो आज मैं आप लोह के साथ शेयर करने जाह रही हूं एक बहुत आप लोगोगो पते है की मै고 शेलेल पर हमेशा क्लीनिंग के वीडियो आते हैं तो क्लीनिंग का आप लोगों के साथ सेयर करूंगी और आज अपनेयम का कोकर जो है वह बहुत ही अच्छी और बहुत ही तुने करेंगे हम बहुत ही अच्छी चीज है इतनी आसानी से हो जाता है कि मतलब मैंने अभी जो cleaning की है तो मुझे खुदी विश्वास नहीं था कि इतना अच्छा काम करेगा और यह वाकई में बहुत अच्छा काम करता है तरीका जो मैं आप लोगों को बता रही हूं यह वाकई में बहुत ही useful है और एक बार अगर आप क्लीन आपको कभी भी टेंसे नहीं होगे के बरतन चाहीं जितने जल जाएंद यह ज्या पर चाहिए तो यह देखने के बाद यह तो यह सब ऐसे ही हो लेकिन मैंने सुच्छे चलिए पहले एक बार ट्राइ कर लेती हूं और अगर होगा तो मैं आप लोग के साथ शेयर कर दूंदी और बाकई में बहुत यूसफुल है और आज के बाद तो मैं बस इसी से क्लेन करने वाले हूं और सबसे वाड़ी चीज है कि जब हमारे बरतन जल जाते हैं तो मैं बहुत टेंशन होती है क्यूंकि बहुत टाइम जाता है और मेहनत होतीए और सर्दियां नहीं है ओगए भाड़ते हैं जैसे जले बले वरतन हो जाते हैं तो हाथों के भी दसा हो जाती है तो वह सब कुछ बस आपको थोड़ी देर के लिए लगा के रख देना है और आप देखेंगे कि बिलकुल क्लीन हो गया है आपका बरतन तो चलिए दोते हैं अमाद अल्मोनियम का कुकर चलिए तो सबसे पहले मैं आपको अपना कुकर दिखा देती हूँ जिसकी हालत हो चुकी है इतनी गंदी और यह जल चुका है पूरी तरीके से और इसको क्लीन करना है मुझे तो मैं आपको वैसे तो अगर मैं इसको नॉर्मली जैसे हम लोग नॉर्मल ब को दे रही हूं और हमारे घर में हर किचिन में मिल जाता है ऐसा एक खाने की चीज है मतलब जैसे कि हम लोग के किचिन में होना ही होना चाहिए और इतना ठेस्टी होता है और उस से हम करेंगे क्लीनिंग तो में तो आप देख सकते हैं बुरी तरीगी से जल चुका है ये कोकर और अब हम चलते हैं इसको लेके दो बस करेंगे क्लीन और इसके लिए हम चाहिए होगा तोमेटू केचप कैसे काम करता है ये भी मैं आपको बताऊंगी और तोमेटू केचप के साथ हमें एक चीज मिलानी होती है बस और कुछ नहीं करना होता है तो पहली चीज हटो एक पहले चीज गोड़ें टोमेटो ट्टेशप और उसको हम पूरे आ जितना यह जमा है चार तरफ अच्छे प्हेला देंगे तो इसको हम फैलाने के बाद एक इसमें एक चीज और मिलानी है हमें और बस हमारा ये कुकर हो जाएगा बिलको बस हमें थोड़ा सा पेसेंस रखना है क्योंकि हमें तुरणत ही क्लीन नहीं करना है इसको लगा के और थोड़ी देर के लिए रखना है और जिससे ये अपना काम कर सके इसमें जो भी चीजों से मिलके बनता है ये टमैटू केचप तो वह अपना काम कर सके जैसे कि इसमें विनिंगर होता है तो बिनिंगर क्लीनिंग के लिए बहुत ही अच्छा होता है तो ये देखी मैं चारो तब लगा दूगी इसको टमैटू केचप को तो हमें बड़ यह अच्छे से फैला देना है और पूरे में लग जाना चाहिए जहाँ जहाँ यह जला हुआ है तो बस यह जहाँ जहाँ लग जाएगा थोड़ी देर रखा रहेगा तो यह अपना काम करेगा और यह जला हुआ जितना भी है यह सब इसको इतना mild कर देगा मतलब इतना soft हो जाएगा कि हमें फिर धुलने में कोई problem नहीं होगी और बस इसके बाद हमें जब हम यह लगा के और रख देंगे थोड़े देर के लिए तो इसमें फिर हम एक चीज और मिलाएंगे जो हम आपको अभी दिखा रहे हैं तो थोड़े देर रखने के बाद हम जब इसमें मिलाएंगे तो चलिए आप लोगों को दिखा भी देते हैं कि आप हम इसमें डाल लेंगे थोड़ा सा washing powder और कुछ नहीं डालना है washing powder हो बिम liquid हो और अगर आप बिम का जो से ये इतना अच्छा clean होगा कि मतलब आप कोई यकीन होगा आप देख सकते हैं मेरे लगाते ही मतलब उसमें कुछ भी time नहीं लगा है लगाते ही आप उसका कमाल भी देख सकते हैं जैसे ही मैं जूना रगटती जा रही हूँ वहां से वह पूरी तरीकी से clean होता जा रहा है और chemical बगएरा जो है मैं use नहीं करती हूँ खाने पीने के बरतनों में या kitchen की किसी भी चीज में तो ये देखिए आप मैं जहां भी इसको घिस देती हूँ ना वहीं पर बिल्कुल से clean हो जाता है तो आप देख सकते हैं मतलब मैं बिल्कुल कुछी भी इस मैं वो नहीं कर रहे हूँ मैं यहां तक कि मैंने camera की light भी on नहीं करी है जिससे आपको लगे कि ये बिल्कुल light on करने से थूड़ा साप सा दिखने लगता है तो वो भी मैंने नहीं करी है ताकि जो reality है वो मैं आप लोगों को दिखा सकूँ और बाकई में ये काम करता है आप एक बार यकीन करिए मेरा एक बार इस तरीके से clean करके देखिए बाकई में बहुत अच्छा काम करता है और मैंने तो किया तो देखिए मुझे अच्छा लगा और बाकई में उसने काम किया तो मैंने आप लोगों के साथ share किया अगर ये काम नहीं करता तो मैं नहीं करती क्योंकि मेरा काम है आप लोगों तक बहुत ही useful चीज़ें share करना जैसे आपको कुछ फायदा हो क्योंकि मेरा काम वीडियो बनाना है और मैं cleaning से सम्मंदेद ही वीडियो बनाती हूँ तो मेरा क काम है कि मैं आप लोगों को अच्छी से चीज़ें बताओं ताकि आप लोग मेरा वीडियो को पसंद करें अगर मैं इस तरीके से जुट बोलके या ऐसे करके कुछ भी आप लोगों के साथ share करूंगी तो आगे से आप मेरा वीडियो खुद ही नहीं देखेंगे और मैं उसको टेस्ट करके ही आप लोगों तक वीडियो भेजती हूँ तो आप देख सकते हैं कि हमारी क्लीनिक हो चुकी है और कितने अच्छी से क्लीन हुआ है कोई वो नहीं हुआ है और जहां भी रह गया है उसको दवारा से कर देंगे हम थोड़ा सा रह गया था तो आप द आपको मेरा वीडियो कैसा लगा यह आप मुझे ज़रूर बताएगा कॉमेंट में और जो लोग नए आते हैं वो सब्सक्राइब कर ले मेरे चैनल को तो आज की क्लीनिक आपको कैसी लगी ज़रूर बताएगा